हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, SSC ने MTS के paper 1 के एग्जाम के लिए प्रोविजनल Admit Card के बाद ओरिजिनल Admit Card का लिंक अपने सभी रीजन के ऑफिशियल वेबसाइट पर ओपन कर दिया है। और अगर आप अपना Admit Card DOWNLOAD नहीं कर पा रहे हो तो आज का ये video आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के इस video में SSC के कुछ रीजन के लिए Admit Card कैसे DOWNLOAD किया जाता है ये मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने जिस रीजन के लिए अप्लाई किया है उस रीजन के वेबसाइट को बुकमार्क करके रखा है तो आप डायरेक्ट अपने रीजनल वेबसाइट पर जाकर आगे का प्रोसेस करके अपना Admit Card DOWNLOAD कर सकते हो। आगे का प्रोसेस मैं इसी video में आपको बताने वाला हूं। और अगर आपने ऐसा नहीं किया है तो SSC MTS के किसी भी रीजन के लिए Admit Card DOWNLOAD करने के लिए सबसे पहले आपको इस पेज पर आना होगा। और यह है SSC के ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज। यहाँ पर आने के बाद आपको Admit Card लिखा हुआ देखने को मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे आपके सामने SSC के सभी रीजन के बारे में इंफॉर्मेशन, इसके साथ ही सभी रीजन के लिए यूआरएल भी आपको देखने को मिलेगा। तो आपको जिस रीजन के लिए Admit Card DOWNLOAD करना है आपको उस रीजन का यूआरएल को क्लिक करना है। और जैसे ही आप उस रीजन के यूआरएल को क्लिक करोगे आप उस रीजन के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। तो आइए इस बार Madhya Pradesh Region के लिए Admit Card कैसे DOWNLOAD किया जाता है आपको बताते हैं। तो सेम प्रोसेस करना होगा, आपको SSC के ऑफिशियल वेबसाइट के होम पेज पर जाना होगा। वहां पर जाने के बाद Admit Card पर क्लिक करके इस पेज पर आना होगा। इस पेज पर आने के बाद फिर से आपको सभी रीजन का यूआरएल देखने को मिल जाएगा और इसमें से आप जिस रीजन के लिए Admit Card DOWNLOAD करना चाहते हो उस रीजन के यूआरएल को क्लिक करना होगा। तो Madhya Pradesh Region के लिए Admit Card DOWNLOAD करना है तो इसके लिए आपको इसके यूआरएल को क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप इसके यूआरएल को क्लिक करोगे आप SSC के मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। यहां पर आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना होगा और आपको खोजना होगा कि SSC MTS के लिए Admit Card DOWNLOAD करने का लिंक कहां पर दिया हुआ है। तो जैसा कि आप यहां पर देख रहे हो, यहां पर लिखा हुआ है status download admit card for multitasking non technical staff. आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। और इस रीजन के लिए Admit Card DOWNLOAD करने के लिए भी आपको रोल नंबर या आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा। और इसके साथ ही इस रीजन के लिए भी आपको एक स्क्वायर बॉक्स देखने को मिलेगा, आपको उस पर टिक करना है। टिक करने के बाद आप जैसे ही सर्च पर क्लिक करोगे आपके पास आपका Admit Card खुलकर आ जाएगा। आप वहां से DOWNLOAD करके प्रिंट आउट ले सकते हो। और इसमें एक और चीज़ दिया हुआ है, अगर आप अपना रोल नंबर नहीं जानते हो तो आप अपना नाम, अपने फादर का नाम और अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करके नीचे दिए हुए स्क्वायर बॉक्स को टिक करके सर्च पर क्लिक करना, आपको अपना रोल नंबर देखने को मिल जाएगा। तो ये रहा मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश रीजन के लिए Admit Card DOWNLOAD करने का तरीका।
अब आइए किसी और रीजन के लिए आपको बताते हैं कि Admit Card कैसे DOWNLOAD किया जा सकता है। तो इसके लिए फिर से आपको सेम प्रोसेस करके इस पेज तक आ जाना है और इस पेज पर जैसे ही आप आओगे आपको सारे रीजन के लिए यूआरएल देखने को मिल जाएगा और जिस रीजन के लिए आपको Admit Card DOWNLOAD करना है आप उस रीजन के यूआरएल पर क्लिक करोगे। तो आइए इस बार दिखाते हैं कि Western Region के लिए Admit Card कैसे DOWNLOAD किया जा सकता है। तो Western Region का Admit Card DOWNLOAD करने के लिए आपको Western Region के यूआरएल पर क्लिक करना होगा और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का पेज खुलकर आ जाएगा और इसमें कुछ मैसेज देखने को मिलेगा। आपको इसको ओके करना है। इसको ओके करने के बाद फिर से आपको इस तरह का एक मैसेज देखने को मिलेगा। इस रीजन का वेबसाइट खुलने से पहले आपको इस तरह का मैसेज देखने को मिलेगा। आपको इस पर कट करके आगे बढ़ जाना है। जैसे ही आप कट करके आगे बढ़ोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। स्क्रॉल करके जैसे ही आप नीचे आओगे आपको Admit Card DOWNLOAD करने का लिंक देखने को मिल जाएगा। और जैसा कि आपने पिछले रीजन्स पर देखा, आपको इस रीजन पर भी उसी तरह का लिंक देखने को मिलेगा। आपको उस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। इस पेज पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस देखने को मिलेंगे। आपको इन सारे इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लेना है और पढ़ने के बाद क्लिक here पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। जैसे ही आप नीचे जाओगे Admit Card DOWNLOAD करने के लिए आपसे रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा। इन दोनों को एंटर करने के बाद नीचे आपको एक सम मिलेगा। इस सम को सॉल्व करके आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद जैसे ही आप सर्च now पर क्लिक करोगे आपका Admit Card खुलकर आ जाएगा। आप वहां से DOWNLOAD कर सकते हो और प्रिंट आउट ले सकते हो। इस रीजन पर भी एक और चीज़ बताया गया है कि अगर आप अपना रोल नंबर नहीं जानते हो तो आप अपना नाम, फादर का नाम, डेट ऑफ बर्थ और दिए हुए सम को एंटर करके सर्च now पर क्लिक करें, आपको अपना रोल नंबर देखने को मिल जाएगा। और रोल नंबर जानने के बाद आप अपना Admit Card आसानी से DOWNLOAD कर सकते हो। तो ये रहा Western Region मुंबई के लिए Admit Card DOWNLOAD करने का तरीका। अब आइए किसी और रीजन के लिए Admit Card DOWNLOAD करने का तरीका देखते हैं। तो आइए अब आपको Southern Region के लिए Admit Card DOWNLOAD करने का तरीका बताते हैं। तो Southern Region का Admit Card DOWNLOAD करने के लिए सेम प्रोसेस करके आपको इस पेज पर पहुंच जाना है और इस पेज पर पहुंचने के बाद Southern Region के यूआरएल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप Southern Region चेन्नई के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। और अगर आपने इस रीजन के लिए बुकमार्क करके रखा है तो आप डायरेक्ट इस पेज पर पहुंच जाओगे और इस पेज पर आने के बाद DOWNLOAD ई Admit Card पर क्लिक करना होगा।
जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, और इस पर लिखा होगा DOWNLOAD ई एडमिशन सर्टिफिकेट। आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। इस पेज पर आने के बाद आपको अपने एडमिट कार्ड से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगा, जैसे कि आपका कौन से डेट को एग्जाम है और उस एग्जाम डेट के लिए कब से कब तक आप अपना एडमिट कार्ड DOWNLOAD कर सकते हो। इसके बाद नीचे कैंडिडेट्स के लिए कुछ स्पेशल इंस्ट्रक्शंस भी दिया हुआ है, आप चाहो तो उसको पढ़ सकते हो। एडमिट कार्ड DOWNLOAD करने के लिए आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना होगा। जैसे ही आप स्क्रॉल करके नीचे जाओगे आपको DOWNLOAD ई एडमिशन सर्टिफिकेट देखने को मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक मैसेज देखने को मिलेगा, आपको इस पर ओके करना है। और जैसे ही आप उस पर ओके करोगे आपको इस तरह का एक पेज देखने को मिलेगा। तो इस रीजन का एडमिट कार्ड DOWNLOAD करने के लिए आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। उसमें से पहला ऑप्शन ये है कि आप अपना 11 डिजिट का रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के आप अपना एडमिट कार्ड DOWNLOAD कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप अपने 10 डिजिट का रोल नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के अपना एडमिट कार्ड DOWNLOAD कर सकते हो। और तीसरा ऑप्शन ये है कि आप अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ एंटर करके अपना एडमिट कार्ड DOWNLOAD कर सकते हो। एडमिट कार्ड DOWNLOAD करने के लिए आपको DOWNLOAD ई एडमिशन सर्टिफिकेट पर क्लिक करना होगा और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने आपका एडमिट कार्ड खुलकर आ जाएगा। आप वहां से DOWNLOAD करके प्रिंट आउट ले सकते हो। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि इन रीजन्स के लिए आप अपना एडमिट कार्ड कैसे DOWNLOAD कर सकते हो। इसके बावजूद भी अगर आप अपना एडमिट कार्ड DOWNLOAD नहीं कर पा रहे हो तो आप मुझे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर मैसेज करना। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आज का ये video आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल को सेलेक्ट कर दे ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। धन्यवाद।